हरे Krishna. आज हम श्रीमद् Bhagwad Gita के चौदहवें अध्याय के छब्बीसवें और सत्ताईसवें श्लोक को पढ़ेंगे। आइए पहले छब्बीसवें श्लोक का स्वर से गायन करें। मां च यो व्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते सगुणान् समतीत्यैतान् ब्रह्म भूयाय कल्पते। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। मां च यो व्यभिचारेण, मेरी भी यह अव्यभिचारेण यानी जो अव्यभिचारी, भक्ति योगेन सेवते, भक्ति योग के द्वारा सेवा करता है। मां च यो व्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। सगुणान् समतीत्यैतान्, वह गुणान समतीत्य एतान यानी तीनों गुणों को लांघ कर इन ब्रह्म भूयाय कल्पते, ब्रह्म को प्राप्त करने के योग्य हो जाता है। सगुणान् समतीत्यैतान् ब्रह्म भूयाय कल्पते। इसका अर्थ हम अगले श्लोक के साथ ही देखेंगे। आइए अब सत्ताईसवें श्लोक का स्वर से गायन करें। ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम् अमृतस्याव्ययस्य च शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्यैकान्तिकस्य च। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम्, निराकार ब्रह्म का निश्चय ही प्रतिष्ठा अहम यानी आश्रय मैं हूँ। अमृतस्याव्ययस्य च, अमृतस्य अव्ययस्य यानी अमृत का अविनाशी तथा ब्रह्मणो हि प्रतिष्ठाहम् अमृतस्याव्ययस्य च। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। शाश्वतस्य च धर्मस्य, शाश्वत तथा धर्म का, सुखस्यैकान्तिकस्य च, सुखस्य एकांतिकस्य यानी सुख का अखंड एक रस भी, शाश्वतस्य च धर्मस्य सुखस्यैकांतिकस्य च। तो इन दोनों श्लोकों का अर्थ हुआ, जो मनुष्य अव्यभिचारी अविचलित भाव के भक्ति योग से मेरी सेवा करता है, वह इन तीनों गुणों को भलीभांति लांघ कर सच्चिदानंद ब्रह्म को प्राप्त करने के योग्य हो जाता है, क्योंकि मैं ही उस निराकार ब्रह्म का आश्रय हूँ। अमृत का, नित्य धर्म का, अखंड एक रस और शाश्वत पद और चरम सुख का आश्रय भी मैं ही हूँ। इसी के साथ श्रीमद् Bhagwad Gita का चौदहवां।